गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। इस वीडियो में हम लोग ghatna चक्र करंट अफेयर pointer से विधिक परिदृश्य का करंट अफेयर देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 21 सितंबर 2021 से लागू पेटेंट संशोधन नियम 2021 संशोधन करेगा। ये पेटेंट नियम 2003 में संशोधन करेगा। नवीनतम संशोधन के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा सभी शैक्षणिक संस्थाओं हेतु पेटेंट फीस में कटौती की गई है, 80% की कटौती की गई है। ड्रोन नियम 2021 जिस मंत्रालय द्वारा अधिसूचित किया गया है वह है नागर विमानन मंत्रालय। ड्रोन नियम 2021 प्रपत्रों एवं शुल्कों की संख्या को सीमित करता है, तो क्रमशः 5 एवं 4 तक सीमित करता है। ड्रोन नियम 2021 में विभिन्न प्रकार के अनुमोदन प्राप्त करने हेतु व्यवसाय के अनुकूल जो सिंगल विंडो सिस्टम निर्मित किया गया है वो डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म है, ठीक है। ड्रोन नियम 2021 के अनुसार 400 फीट तक का हवाई क्षेत्र जो एक परिचालित हवाई अड्डे की परिधि से 8 से 12 किलोमीटर के बीच अवस्थित है वह क्या, तो वो हरित क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। ड्रोन नियम 2021 में विनिर्दिष्ट ग्रीन जोन में 400 फीट या 120 मीटर से ऊपर का हवाई क्षेत्र और परिचालन हवाई अड्डे की परिधि से 80 किलोमीटर और 12 किलोमीटर के बीच स्थित क्षेत्र में 200 फीट या 60 मीटर से ऊपर का क्षेत्र क्या होगा, ये पीला क्षेत्र होगा, येलो जोन होगा। ड्रोन नियम 2021 में ड्रोन परिचालन हेतु क्षेत्र विभाजित है, तो ये हरे, पीले एवं लाल में विभाजित है। इसी के अनुसार जिस वर्ग के ड्रोन हेतु लाइसेंस आवश्यकता नहीं है वो है नैनो एवं माइक्रो ड्रोन के लिए। ड्रोन नियम 2021 के अनुसार ड्रोन और ड्रोन के पुर्जों के आयात को नियमित किया जाता है, विदेशी व्यापार महानिदेशालय के द्वारा नियमित किया जाएगा। इसी के अनुसार व्यापार अनुकूल नियम बनाने हेतु स्थापना की जाएगी, ये ड्रोन संवर्धित परिषद की स्थापना की गई की जाएगी। एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन विधेयक 2021 को जिस नियम से जाना जाता है वह है 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021। 105वें संविधान संशोधन अधिनियम 2021 का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने की शक्ति राज्यों को प्रदान करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, जिस संविधान संशोधन द्वारा पिछड़े वर्गों की पहचान करने की राज्य की शक्ति समाप्त हुई थी वह कौन सा है? यह है 102वां संविधान संशोधन। जिस संविधान संशोधन से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था यह है 102वां संविधान संशोधन। 105वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा केवल केंद्र सरकार के उद्देश्यों हेतु ही सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची अधिसूचित की जाएगी, ये राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग के गठन तक होम्योपैथिक केंद्रीय परिषद अध्यादेश 2021 के तहत गठित अधिशासी बोर्ड द्वारा किए गए कार्यों और लिए गए निर्णयों एवं दायित्व को सुरक्षित बनाने हेतु निर्मित अधिनियम कौन सा है? यह है राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग संशोधन अधिनियम 2021। 5 जुलाई 2021 को गठित राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग के उपरांत जो अधिनियम निरस्त हुआ है वह कौन सा है? यह है होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अधिनियम दो उन्नीस सौ तिहत्तर। सामान्य बीमा व्यवसाय संशोधन अधिनियम 2021 जिस अधिनियम का स्थान लेगा वह है सामान्य बीमा व्यवसाय अधिनियम 1972। सामान्य बीमा व्यवसाय संशोधन अधिनियम 2021 में निर्दिष्ट बीमा कंपनियों में केंद्र सरकार की शेयर होल्डिंग की सीमा समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, सामान्य बीमा व्यवसाय संशोधन अधिनियम 2021 में निर्दिष्ट जो बीमा कंपनियां हैं वो है national insurance, new India insurance, oriental insurance और यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस। संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश संशोधन अधिनियम 2021 किसमें संशोधन करता है? तो ये संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश 1950 की अनुसूची के भाग 18 में, ठीक है, भाग 18 में करता है संशोधन। संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश संशोधन अधिनियम 2021 जिस राज्य द्वारा प्रस्तावित बदलाव को लागू करेगा वह कौन है? वह राज्य है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट आते हैं, संविधान आदेश संशोधन अधिनियम 2021 अरुणाचल प्रदेश में चिन्हित अनुसूचित जनजातियों की सूची से जिस जनजाति को हटाता है वह है अबोर, अबोर जनजाति। ठीक है, निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम अधिनियम संशोधन है ये 2021 संशोधन करता है, तो ये निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम अधिनियम 1921 में संशोधन करता है। निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम संशोधन अधिनियम 2021 किसी भी बैंक के स्थगन की स्थिति में जितने अवधि में अधिकतम राशि की वापसी की गारंटी देता है वो नब्बे दिन में देता है। ठीक है, नब्बे दिन में। DICGC act 2021 bank स्थगन की स्थिति में उसके ग्राहकों को जमा राशि में से जो अधिकतम राशि निकालने की सुविधा प्रदान करता है वह है पाँच लाख रुपए। ठीक है, कराधान विधि संशोधन अधिनियम 2021 संशोधन करता है आयकर अधिनियम 1961 एवं वित्तीय अधिनियम 2012 में। कराधान विधि संशोधन अधिनियम 2021 लाने का उद्देश्य क्या है? तो कर संबंधी निश्चिंतता लाने के लिए। अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 द्वारा विभिन्न अधिकरणों के अध्यक्ष एवं सदस्यों का चयन करने हेतु गठित की गई है खोज सह चयन समिति। अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 द्वारा गठित खोज सह चयन समिति की अध्यक्षता की जाएगी भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश द्वारा की जाएगी। अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 के अनुसार किसी अधिकरण के अध्यक्ष का कार्यकाल चार वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु तक है।
राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग 2021 के तहत निकटवर्ती क्षेत्रों में शामिल राज्य कौन कौन है? यह हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश तथा दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी तथा एनसीआर क्षेत्र है, ठीक है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021 भंग करता है, पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम तथा नियंत्रण प्राधिकरण को भंग करता है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग द्वारा दिए गए आदेशों अथवा निर्देशों को उल्लंघन करने पर सजा होगी पाँच वर्ष तक की कैद एवं एक करोड़ रुपए तक जुर्माना अथवा दोनों। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के आदेशों के उल्लंघन से छूट प्रदान की गई है, तो ये क्रिस्को को छूट प्रदान की गई है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के आदेशों के खिलाफ अपील की जा सकती है, ये राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण में अपील की जा सकती है। उक्त आयोग के कुल सदस्य कितने होंगे? तो ये सत्रह सदस्य होंगे। यह आयोग अपने कार्य और वार्षिक रिपोर्ट कहाँ रखेगा? संसद के पटल पे। आयोग के अध्यक्ष और सदस्य इन प्रदेशों से, तो ये पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान से होंगे। आयोग में शामिल होंगे इसरो और केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सदस्य। आयोग किसी परिसर के निरीक्षण के बाद आदेश जारी कर सकता है, इकाइयों को बंद करने और बिजली व पानी की आपूर्ति बंद करने का कर सकता है। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 के तहत एकल प्रयोग प्लास्टिक वस्तुओं के प्रयोग को समाप्त करना है, एक जुलाई 2022 तक समाप्त करना है। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 के तहत 50 माइक्रोन मोटाई वाले प्लास्टिक कैरी बैग की मोटाई 31 दिसंबर 2022 तक बढ़ाकर 120 माइक्रोन करनी है। भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण संशोधन अधिनियम 2021 संशोधन करता है। भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण अधिनियम 2008 में भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण 2008 अधिनियम के द्वारा। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021 जिन आधारों पर रक्षा सेवा से जुड़ी इकाइयों में हड़ताल, तालाबंदी और छंटनी पर प्रतिबंध लगा सकता है, वह है भारत की संप्रभुता और एकता, किसी राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता एवं नैतिकता आदि। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021 के तहत प्रतिबंध की समय सीमा कितनी होगी? तो यह छः माह और छः माह तक इसमें वृद्धि होगा। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021 के अनुसार प्रतिबंध का उल्लंघन करने वाले पर दंड लगेगा एक वर्ष तक या दस हजार रुपये जुर्माना अथवा दोनों।
आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021 के तहत किए गए अपराध होंगे ये संज्ञेय तथा गैर जमानती। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021 संशोधन करता है औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस में। फैक्टरिंग विनियमन संशोधन अधिनियम 2021 जिस समिति की सिफारिश पर आधारित है वह कौन सी समिति है? ये यूके सिन्हा समिति है। फैक्टरिंग विनियमन संशोधन अधिनियम 2021 संशोधन करता है फैक्टरिंग विनियमन अधिनियम 2011 में। ठीक है, इसी के तहत किसी कंपनी को व्यवसाय करने हेतु पंजीकृत होना होगा तो ये reserve bank India, reserve bank of India के साथ पंजीकृत होना होगा। इसी अधिनियम के तहत वित्तीय संपत्ति और फैक्टरिंग व्यवसाय में आय की 50 प्रतिशत सीमा को समाप्त करता है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता संशोधन अधिनियम 2021 संशोधन करता है। ये शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता 2016 में। शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता 2016 में संशोधन जिस समिति की सिफारिश के आधार पर हुआ, भारतीय दिवाला एवं शोधन अक्षमता बोर्ड के अध्यक्ष एम एस साहू की अध्यक्षता वाली इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी की सिफारिश पर। ठीक है, एम एस साहू की अध्यक्षता में गठित इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी ने इंसॉल्वेंसी एवं बैंकरप्सी संहिता 2016 की मूल संरचना के अंदर सिफारिश की थी। किस लिए? प्री पैकेज ढांचे की सिफारिश करी थी। Pre package insolvency resolution process शुरू करने हेतु न्यूनतम कितना? एक लाख रुपए का डिफॉल्ट आवेदन आवश्यक है। ठीक है, शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता संशोधन अधिनियम 2021 के तहत केंद्र सरकार न्यूनतम डिफॉल्ट की सीमा कर सकता है, एक करोड़ रुपए तक कर सकता है। नारियल विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी नारियल विकास बोर्ड अधिनियम 1979 द्वारा जनवरी 1981 में। ठीक है, नारियल विकास बोर्ड संशोधन अधिनियम 2021 संशोधन करता है नारियल विकास बोर्ड अधिनियम 1979 में। ठीक है, नारियल विकास बोर्ड संशोधन अधिनियम 2021 के तहत नारियल विकास बोर्ड में किन राज्यों के प्रतिनिधि हैं? तो इसमें केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश इनके। ठीक है, किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण संशोधन अधिनियम 2021 लाया गया। तो ये 2018 में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की रिपोर्ट के आधार पे। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं किशोर न्याय संशोधन अधिनियम 2021 के तहत दत्तक ग्रहण आदेश जारी करेगा, जिला मजिस्ट्रेट जारी करेगा, अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट सहित। ठीक है, किशोर न्याय संशोधन अधिनियम 2021 गंभीर अपराधों को परिभाषित करता है। ये सात वर्ष से अधिक की कैद की अधिकतम सजा और न्यूनतम सजा या तो निर्धारित नहीं या सात वर्ष से कम हो, ठीक है। किशोर न्याय बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण संशोधन अधिनियम 2021 भारत सरकार के जिन महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों पर हस्ताक्षर की प्रतिबद्धता को पूर्ण करते हैं वो कौन सा है? यह है उन्नीस सौ पचासी बीजिंग नियम एवं उन्नीस सौ तिरानवे हेग अभिसमय। नौचालन हेतु समुद्री सहायता अधिनियम 2021 प्रतिस्थापित करता है प्रकाश स्तंभ अधिनियम 1927 को। नौ नौचालन हेतु समुद्री सहायता अधिनियम 2021 पर भारत की प्रतिबद्धता के, प्रतिबद्धता के अनुरूप है। जिन अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय एवं संघ सदस्यता को यह पूर्ण करता है वो कौन सा है? तो वह है समुद्री जीवों की सुरक्षा हेतु अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय उन्नीस सौ चौहत्तर और नौवहन के लिए समुद्री सहायता और प्रकाश स्तंभ प्राधिकरणों के अंतर्राष्ट्रीय संघ को उन्नीस सौ सत्तावन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं नौचालन हेतु समुद्री सहायता अधिनियम 2021 लागू होगा तो ये क्षेत्रीय जल, महाद्वीपीय शेल्फ और अनन्य आर्थिक क्षेत्र सहित समग्र भारत पर लागू होगा। नौचालन हेतु समुद्री सहायता अधिनियम 2021 के तहत विरासत प्रकाश स्तंभ लागू करने का अधिकार किसको है? तो यह केंद्र सरकार को है। नेक्स्ट आते हैं राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमिता और प्रबंध संस्थान अधिनियम 2021 के माध्यम से जिन संस्थानों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा प्राप्त हुआ है वो कौन से हैं? तो यह है राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमिता और प्रबंधन संस्थान कुंडली हरियाणा में है तथा भारतीय खाद्य प्रसंस्करण प्रौद्योगिकी संस्थान तंजावुर तमिलनाडु, ठीक है। संतानवेवा संविधान संशोधन अधिनियम किससे संबंधित है? सहकारी समितियों के प्रभावी प्रबंधन से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है देश का पहला उच्च न्यायालय जिसने अपनी स्वयं की कार्रवाई के लिए लाइव स्ट्रीमिंग यूट्यूब नियम जारी किया है, यह गुजरात उच्च न्यायालय ने, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं बीमा संशोधन अधिनियम 2021 जिसमें भारतीय बीमा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा को उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर चौहत्तर कितना करने का प्रावधान किया गया है? ये चौहत्तर परसेंट। बीमा संशोधन अधिनियम 2021 द्वारा संशोधन किया गया है बीमा अधिनियम 1938 में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं गर्भ का चिकित्सीय समापन संशोधन अधिनियम 2021 के तहत दो डॉक्टरों की सलाह पर इस किस अवधि तक के गर्भ के समापन किया जा सकता है? तो यह 20 से 24 सप्ताह तक के गर्भ को। गर्भ का चिकित्सीय समापन संशोधन अधिनियम ये 2021 द्वारा संशोधन किया गया किसमें? तो गर्भ का जो चिकित्सीय समापन अधिनियम 1971 था उसमें। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म परिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये 5 मार्च 2021 को लागू हुआ है। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के अनुसार धर्म परिवर्तन करने और कराने वाले को धर्म परिवर्तन के पूर्व सूचना देनी होगी। किसको? तो ये जिला अधिकारी को सूचना देनी होगी। जिला अधिकारी को सूचना दी जाएगी, प्रस्तावित धर्म की घोषणा के संदर्भ में दी जाएगी। जिला अधिकारी को सूचना धर्म परिवर्तन करने और कराने वाले द्वारा कितने दिनों पूर्व दी जाएगी? तो यह क्रमशः साठ दिन और तीस दिन पूर्व दी जानी चाहिए। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के अधीन उक्त प्रक्रिया के उल्लंघन पर धर्म परिवर्तन करने वाले के लिए दंड का प्रावधान क्या है? तो छः माह से तीन वर्ष तक का कारावास और न्यूनतम दस हजार रुपये जुर्माना। ठीक है, नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध समधर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के अधीन उक्त प्रक्रिया के उल्लंघन पर धर्म परिवर्तन कराने वाले के लिए दंड का क्या प्रावधान है? तो यह एक से पाँच वर्ष तक कारावास या और न्यूनतम पच्चीस हजार रुपये जुर्माना। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, इसी के तहत है उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन के अनुसार धर्म परिवर्तन के कारण, उद्देश्य और आशय की एक पुलिस जांच कराएगा, तो ये जिला अधिकारी कराएगा। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम प्रतिबंधित करता है किसको? बल, गलत बयानी, अनुचित प्रभाव, धन धोखाधड़ी या विवाह के आधार पर किया गया धर्म परिवर्तन को। इसी के तहत केवल विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन या धर्म परिवर्तन के लिए निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना अंतरधार्मिक विवाह करने पर विवाह क्या माना जाएगा? शून्य माना जाएगा। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के अधीन प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई जा सकती है, तो यह व्यथित व्यक्ति, उसके माता-पिता, भाई-बहन, रक्त संबंधी, विवाह संबंधी या दत्तक संबंधी के द्वारा कर सकते हैं। इसी के तहत क्या है कि दो या अधिक व्यक्तियों का एक साथ धर्म परिवर्तन कराने वाले के लिए दंड का प्रावधान कितना है? तीस से दस वर्ष तक कारावास, तीन से, ठीक है, तीन से दस वर्ष तक कारावास एवं पचास हजार या उससे अधिक के जुर्माने का। इसी के तहत स्त्री या एस टी एस सी व्यक्ति का धर्म परिवर्तन करने पर दंड का प्रावधान है तीन से दस वर्ष तक कारावास एवं पच्चीस हजार रुपये या उससे अधिक के जुर्माने का। ठीक है, और इसके तहत उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के अधीन सभी अपराध क्या होंगे? संज्ञेय और अजमानतीय होंगे, ठीक है, अजमानतीय। और इन प्रावधानों के पुनः उल्लंघन करने पर दंड दुगना हो जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं कर्नाटक मवेशी वध रोकथाम एवं संरक्षण अधिनियम 2020 12 फरवरी 2021 को लागू हुआ। इसके अंतर्गत क्या प्रतिबंधित करता है? मवेशियों का वध। इसी के अंतर्गत संरक्षण दिया जाता है, मवेशियों की सुरक्षा करने वाले लोगों को संरक्षण दिया जाएगा। उल्लंघन करने पर कर्नाटक मवेशी वध रोकथाम एवं संरक्षण अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन करने पर कितना दंड का प्रावधान है? तो इससे तीन से सात वर्ष तक का कारावास एवं पचास हजार से पाँच लाख रुपए तक के जुर्माने का। कर्नाटक मवेशी वध रोकथाम इस अधिनियम के प्रावधानों को दोबारा उल्लंघन करने का दंड का क्या प्रावधान है? तो ये सात वर्ष तक के कारावास और एक लाख से दस लाख रुपए तक जुर्माना लगेगा, ठीक है। और ये जो अपराध है मवेशियों के वध को बनाया गया है, इस अधिनियम के तहत संज्ञेय अपराध बनाया गया है मवेशियों के वध को, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं मध्यस्थता और सुलह संशोधन अधिनियम 2021 को राष्ट्रपति की मंजूरी प्राप्त हुई, तो ये 11 मार्च 2021 को प्राप्त हुई। यह अधिनियम संशोधन करता है मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे में। अधिनियम द्वारा मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे की अनुसूची से निरसित की गई है, आठवीं अनुसूची को निरसित किया गया है। अब देख लीजिए अन्य विधिक मामले, ठीक है। भारत के उच्चतम न्यायालय की कृत्रिम बुद्धिमत्ता समिति द्वारा लॉन्च कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित अनुसंधान पोर्टल कौन है? यह है सुपेस, ठीक है। सुपेस का पोर्टल का पूरा नाम क्या है? Supreme Court portal for assistance in courts efficiency नाम है। लेखराज मीना बनाम भारत संघ एवं अन्य के मामले में दिल्ली उच्च न्यायालय ने निर्णय दिया 23 दिसंबर 2020 को। इस मामले में न्यायालय ने क्या अभिनिर्धारित किया है कि आरक्षण दिए जाने के उद्देश्यों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस मामले में उठाया गया प्रश्न क्या किससे संबंधित था? तो भर्ती परीक्षा में लंबाई में छूट प्राप्त करने के लिए प्रमाण पत्र को देरी से जमा करने से संबंधित था। लंबाई में छूट का प्रावधान संबंधित था एस सी एस टी जाति के उम्मीदवारों से। उच्चतम न्यायालय ने 7 दिसंबर 2020 को घृणा फैलाने वाली भाषा के संबंध में निर्णय सुनाया अमीश देवगन बनाम भारत संघ के मामले में। इस निर्णय को सुनाने वाली पीठ के न्यायाधीश कौन थे? ये हैं ए एम खानविलकर एवं संजीव खन्ना। इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने क्या अभिनिर्धारित किया कि अब बहुलवाद के लिए प्रतिबद्ध राजनीति में घृणास्पद भाषण या बयान लोकतंत्र में किसी भी वैध तरीके से योगदान नहीं कर सकता है, वास्तव में यह निरस्त कर देता है समानता के अधिकार को। इस मामले में न्यायालय ने इनके बीच अंतर को स्थापित किया, तो ये मुक्त भाषण और घृणास्पद भाषण के बीच अंतर स्थापित किया। सरकारी नीतियों पर टिप्पणी करना, पक्ष या रखना या आलोचना करना, ये मुक्त भाषण के अंतर्गत आता है। किसी लक्षित समुदाय या समूह के प्रति घृणा पैदा करना या फैलाना, ये घृणास्पद भाषण होता है। ठीक है, 27 नवंबर 2020 को एक मामले में निर्णय देते हुए उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार को क्या आदेश दिया? एक राष्ट्रीय अधिकरण आयोग के गठन का। इस आयोग द्वारा नियुक्त किए जाएंगे विभिन्न अधिकरणों के सदस्य नियुक्त किए जाएंगे। चलिए, तो आपका ये विधिक परिदृश्य कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए। ओके।